नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम देखेंगे शिक्षा मनोविज्ञान का मॉडल टेस्ट नंबर पांच। दोस्तों इससे पहले हमने चार मॉडल पेपर देख लिए थे जो आपको प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएंगे, जाकर देख सकते हैं। दोस्तों हमारा मिशन है तीस मॉडल पेपर और तीस मॉडल पेपर से बाहर आपको एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा। तो चलते हैं दोस्तों इस मॉडल पेपर की ओर। एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक, शेयर और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों, देखिए क्वेश्चन, संवेगात्मक बुद्धि को लोकप्रिय बनाने का श्रेय किसको जाता है? चार ऑप्शन है आपके सामने, डेनियल गोलमैन को, जॉन डी मेयर को, पीटर को, सेलावे को। पूछा क्या है कि जो संवेगात्मक बुद्धि है उसको लोकप्रिय बनाने का श्रेय है वो किसको जाता है? डेनियल गोलमैन को। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। मित्रों आप सभी को यह मॉडल पेपर देखना है, तीस क्वेश्चन है। अगर तीस में से मित्रों आप अठारह से लेकर बीस तक यहां पे सही करते हैं तो आपकी शिक्षा मनोविज्ञान की बहुत अच्छी तैयारी है। और आपको अंत के अंदर जैसे ही हमारे तीस क्वेश्चन हो तो आपको अपना स्कोर है तीस में से कितने क्वेश्चन आपके सही होते हैं वो कमेंट जरूर करना है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, कोई भी व्यक्ति क्रोध करता है यह बहुत आसान है, किंतु सही व्यक्ति के साथ सही मात्रा में सही समय पर सही प्रयोजन हेतु सही ढंग से क्रोध करना आसान नहीं है। कथन किसका है? यह कथन किसका है दोस्तों? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और मैं वैसे भी मित्रों आप कोई सी भी क्लास उठा के देख लेना चैनल पर, चाहे शिक्षा मनोविज्ञान हो, हिंदी हो, संस्कृत हो, गणित हो, विज्ञान हो, सभी की एक से बढ़कर एक जो क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से वो आपको मिलेंगे। तो ये कथन किसका है? अरस्तु का है मित्रों। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, किस विधि में उद्दीपन अनुक्रिया के मध्य होने वाले संबंधों का अध्ययन किया जाता है? कौन सी विधि है जिसके अंदर उद्दीपन अनुक्रिया के मध्य संबंधों का अध्ययन किया जाता है? प्रश्नकर्ता विधि, मनोभौतिक विधि, आत्मनिष्ठ अंकन विधि, प्रयोगात्मक विधि। सही आंसर रहेगा आपका यहां पर वो रहेगा ऑप्शन नंबर चार, प्रयोगात्मक विधि दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने बुद्धि के शिक्षण के लिए कौन सा विभाग खोला है? हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और यह तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों।
श्रम एवं रोजगार विभाग, मनोविभाग, मनोविज्ञान विभाग, राष्ट्रीय भौतिक विभाग, उपरोक्त कोई नहीं। सही आंसर आपका रहेगा मनोविज्ञान विभाग। दोस्तों क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लें, ऑप्शन नंबर दो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से शैक्षिक सॉरी निम्न में से शिक्षक केंद्रित शिक्षण आव्यूह है। शिक्षक केंद्रित शिक्षण आव्यूह कौन सा है? प्रजातांत्रिक शिक्षण आव्यूह, प्रभुत्ववादी शिक्षण आव्यूह, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों पूछा क्या है कि शिक्षक केंद्रित शिक्षण आव्यूह प्रभुत्ववादी शिक्षण आव्यूह है दोस्तों, शिक्षक केंद्रित। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। व्याख्यान के दौरान संप्रेषण श्रेष्ठ होगा यदि शिक्षक, ऑप्शन देखिए, तैयार किए गए नोट्स में से पढ़ाता है, नोट्स तैयार करके आता है और उन्हें मार्गदर्शिका के रूप में प्रयोग करे, तात्कालिक व्याख्यान प्रस्तुत करता है, दूसरे क्षेत्रों में से उद्धरण देते हुए तात्कालिक व्याख्यान प्रस्तुत करता है। व्याख्यान के दौरान संप्रेषण श्रेष्ठ होगा यदि शिक्षक दूसरे क्षेत्रों में से उद्धरण देते हुए तात्कालिक व्याख्यान प्रस्तुत करता है। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण में उत्तम प्रणाली वह है जिसमें, ऑप्शन देखिए, प्रश्नोत्तर की आवश्यकता ना हो, अध्यापक छात्रों से प्रश्न पूछे, छात्र शिक्षक से शंका समाधान करें, अध्यापक और छात्र दोनों प्रश्न पूछे। शिक्षण के अंदर उत्तम प्रणाली वह होती है दोस्तों जिसके अंदर चाहे शिक्षक हो चाहे छात्र हो, दोनों आपस में प्रश्न पूछें, अध्यापक और छात्र दोनों शिक्षक प्रश्न पूछें। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। विकास एवं वृद्धि है एक दूसरे के विरोधी, एक दूसरे के समान, एक दूसरे के पूरक, इनमें से कोई नहीं। विकास एवं वृद्धि बहुत बार पढ़ा है ये क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल है मित्रों, क्योंकि यहां पे आपको सरल, कठिन और मध्यम तीनों प्रकार के क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। विकास और वृद्धि है वो एक दूसरे के पूरक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, सामाजिक एवं संवेगात्मक विकास साथ साथ चलते हैं, ये कथन है होल का, स्किनर का, क्रो व क्रो का, स्ट्रेंग का।
सामाजिक व संवेगात्मक, सामाजिक विकास और संवेगात्मक जो विकास है ये साथ साथ चलते हैं, ऐसा क्रो व क्रो ने कहा था दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। किस पहलू में मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने की विधियां बताई जाती है? कौन सा पहलू है जिसके अंदर मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने की जो विधियां हैं वो बताई जाती है? ऑप्शन एक है निरोधात्मक पहलू, ऑप्शन दो है संरक्षणात्मक पहलू पह, सॉरी पहलू, ऑप्शन तीन है सकारात्मक पहलू और ऑप्शन चार है उपचारात्मक पहलू। मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने की विधियां कौन से पहलू के अंदर आती है? संरक्षणात्मक पहलू के अंदर। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कौन से आव्यूह को सुकराती विधि भी कहा जाता है? कौन सा आव्यूह है जिसको सुकराती विधि कहा जाता है? ऑप्शन एक है प्रश्नोत्तर आव्यूह, ऑप्शन दो है अन्वेषण आव्यूह, ऑप्शन नंबर तीन है योजना आव्यूह और ऑप्शन नंबर चार है समीक्षा आव्यूह। सही रहेगा आपका प्रश्नोत्तर आव्यूह। सुकराती विधि प्रश्नोत्तर आव्यूह को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, एक शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की उपादेयता है। एक शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की उपादेयता है। ऑप्शन देखिए, स्वयं के ज्ञान में तैयारी में जानकारी के लिए, स्वयं के ज्ञान वह यहां पे दोस्तों वह तैयारी में जानकारी के लिए, बालकों की आवश्यकता की जानकारी के लिए। विकल्प एक व दो दोनों सही है, विकल्प एक व दो दोनों गलत है। एक शिक्षक है उसके लिए शिक्षा मनोविज्ञान की उपादेयता है दोस्तों, वो दोनों ऑप्शन एक नंबर और दो नंबर आपका यहां पे सही रहेगा। तीन नंबर ऑप्शन विकल्प एक व दो दोनों सही है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, शिक्षा मनोविज्ञान के ज्ञान के द्वारा शिक्षक। ऑप्शन देखिए, बालकों के व्यक्तिगत विभिन्नताओं का ज्ञान प्राप्त करता है, उचित शिक्षण विधियों का चयन करता है, कक्षा कक्ष में अनुशासन स्थापित करता है, उपरोक्त सभी। शिक्षा मनोविज्ञान के ज्ञान के द्वारा शिक्षक है वो बालकों के अंदर व्यक्तिगत विभिन्नताओं का ज्ञान प्राप्त करता है, उचित शिक्षण विधियों का चयन करता है और कक्षा कक्ष में अनुशासन स्थापित करता है। चार नंबर ऑप्शन उपरोक्त सभी यहां पे आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है बालक के मानसिक विकास के लिए, बालक के सामाजिक विकास के लिए, बालक के शारीरिक विकास के लिए, बालक के मानसिक व सामाजिक विकास के लिए। अभिवृद्धि, अभिवृद्धि का प्रयोग शारीरिक विकास के लिए होता है दोस्तों, तो बालक के शारीरिक विकास के लिए अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
आत्मसम्मान की भावना का लक्षण, रिक्त स्थान दिया गया है यहां पे, प्रकट करती है। आत्मसम्मान की जो भावना का लक्षण है वो कौन सी अवस्था में प्रकट होता है दोस्तों? बाल्यावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था या प्रौढ़ावस्था। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा, किशोरावस्था। आत्मसम्मान की भावना का लक्षण किशोरावस्था प्रकट करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बालक के मानसिक स्वास्थ्य में बाधा डालने वाले कारक है कौन से हैं? वंशानुक्रम का प्रभाव, परिवार का विघटन, शारीरिक दोष, उपरोक्त सभी। जो बालक का मानसिक स्वास्थ्य है उसके अंदर बाधा डालने वाले कारक वंशानुक्रम का प्रभाव भी है, परिवार का विघटन भी है, शारीरिक दोष भी है। चार नंबर ऑप्शन उपरोक्त सभी आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। विद्यालय से पलायन करने वाले बालक के अध्ययन की सबसे उपयुक्त विधि है। विद्यालय से जो पलायन करते हैं उन बालकों के अध्ययन की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? केस स्टडी विधि, प्रश्नावली विधि, सर्वेक्षण विधि या प्रयोगात्मक विधि। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार एग्जाम में आ भी चुका है। विद्यालय से पलायन करने वाले बालक के अध्ययन की जो सबसे उपयुक्त विधि है वो है आपके केस स्टडी विधि दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्न में से कौन सी मनोरंचनाएं कुंठा व अंतर्द्वंद कम करती है? कौन सी मनोरचनाएं हैं जो कुंठा व अंतर्द्वंद कम करती है दोस्तों? देखते हैं, दमन, समन, प्रतिगमन, उपरोक्त सभी। बात हो रही है कुंठा व अंतर्द्वंद की, तो ये तीनों ही उपरोक्त सभी सही रहेगा, कम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है दोस्तों, निम्न में से किस मनोवैज्ञानिक ने संवेगात्मक बुद्धि पर काम किया था? कौन सा मनोवैज्ञानिक है जिसने संवेगात्मक बुद्धि पर काम किया था दोस्तों? तो हमने पहले पहला ही क्वेश्चन देखा था, संवेगात्मक बुद्धि का विचार सबसे पहले डेलियन गोलमैन ने दिया था। बात करते हैं ऑप्शनों की, तो Howard Gardner, Daniel Goleman, John D Mayer एवं पीटर साल्वे, उपरोक्त सभी। तो इन चारों ने, गार्डनर, गोलमैन, मेयर और साल्वे, इन चारों ने ही संवेगात्मक बुद्धि पर काम किया था। उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। संवेगों पर नियंत्रण पाने के लिए बालकों को अभ्यास कराना चाहिए। आत्म चेतना का, आत्म प्रेरणा का, आत्म नियंत्रण का, आत्मानुभूति का। दोस्तों संवेगों पर अगर नियंत्रण पाना है तो बालकों को अभ्यास किसका कराना चाहिए? आत्म नियंत्रण का, स्वयं पर नियंत्रण का। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बालक को कक्षा में नियमित आने के लिए प्रेरित करने का उपयोग उपयोगी सुझाव है या उपयुक्त सुझाव है दोस्तों?
डांटना, आलोचना, जुर्माना, प्रोत्साहन। बालक को अगर आप कक्षा में नियमित बुलाना चाहते हैं, वो नियमित नहीं आ रहा है, तो उसको अगर आप प्रेरित करना चाहते हैं तो उसको प्रोत्साहित कीजिए, उसको प्रोत्साहन दीजिए। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक अध्यापक सर्वेदर्शी शिक्षण सामग्री के प्रयोग से अपने अध्यापक अध्यापन कार्य को सरल बनाता है, रोचक बनाता है, पारंगिक बनाता है, मनोरंजक बनाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो दोस्तों एक अध्यापक है, सर्वेदर्शी सामग्री शिक्षण सामग्री का वो प्रयोग कर रहा है, इससे अध्यापक अपने जो अध्यापन कार्य है उसको क्या बना रहा है, रोचक बना रहा है। दो नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है, परिवार बच्चे को निम्न प्रकार से शिक्षा देता है। किस प्रकार से? औपचारिक रूप से, अनौपचारिक रूप से, जानबूझकर, नियमित रूप से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये मित्रों। जो परिवार है वह बच्चे को बच्चे को अनौपचारिक रूप से शिक्षा देता है। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस है मित्रों, एक छात्र बोर्ड परीक्षा के लिए कठिन परिश्रम कर रहा है, उसके पिता उसे अच्छे अंक आने पर मोटरसाइकिल देने का वादा किया है। इसका अर्थ क्या है? ये कौन सी प्रेरणा दे रहे हैं उसके पिता उसको? आंतरिक प्रेरणा, बाह्य प्रेरणा, गणितीय प्रेरणा, आंतरिक व बाह्य प्रेरणा। मित्रों जो छात्र है कठिन परिश्रम कर रहा है, क्यों कर रहा है? क्योंकि उसके पिता ने उसको अगर अच्छे अंक आए तो मोटरसाइकिल देने का वादा किया है। तो यहां पर जो बालक है दोस्तों वो प्रेरित है, आंतरिक रूप से है, बाह्य रूप से है, बाह्य रूप से प्रेरित है। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अच्छा अधिगम निर्भर, अच्छा अधिगम है वो निर्भर करता है किस पर? शिक्षक पर, छात्रों की सक्रिय रुचि पर, उपयुक्त शिक्षण विधियों एवं सहायक सामग्री के उपयोग पर, उपरोक्त सभी पर। एक अच्छा अधिगम वो निर्भर करता है शिक्षक पर भी निर्भर करता है, छात्रों की जो सक्रिय रुचि है उस पर भी निर्भर करता है, शिक्षण विधियां जो उपयुक्त और अच्छी शिक्षण विधियां उन पर भी निर्भर करता है, और जो सहायक सामग्री है उस पर भी निर्भर करता है। उपरोक्त सभी पर। चार नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक बच्चे को लाल गुलाब का कांटा चुभ गया जिससे उसे काफी चोट पहुंची। आगे चलकर वह लाल पोशाक तथा लाल किसी भी चीज को देखकर डरने लगा। यह उदाहरण है, किसका उदाहरण है? उद्दीपन सामान्यीकरण का, अनुक्रिया सामान्यीकरण का, उद्दीपक एवं अनुक्रिया दोनों सामान्यीकरण का, न तो उद्दीपक सामान्यीकरण और न ही अनुक्रिया। लाल कांटा चुभा, उसके बाद वो लाल चीजों से डरने लग गया, मतलब उसका सामान्यीकरण हुआ है, उद्दीपन सामान्यीकरण। एक नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
पियाजे द्वारा प्रयुक्त नहीं किया गया नाम खोजें। पियाजे ने इनमें से कौन सा नाम नहीं खोजा था? आत्मीकरण, संगठन, स्कीमा, उदात्तीकरण। सही रहेगा आपका उदात्तीकरण दोस्तों, चार नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अध्ययन का उच्चतम स्तर कौन सा है? श्रृंखला अधिगम, समस्या समाधान अधिगम, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम, अनुकूलित प्रतिवृत्त अधिगम। अध्ययन का उच्चतम स्तर कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो अध्ययन का उच्चतम स्तर होता है दोस्तों, वो होता है समस्या समाधान अधिगम। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस, नैतिक मूल्य का विकास किया जा सकता है यदि अध्यापक बार बार मूल्यों की बात करें, स्वयं उन पर आचरण करें, महान व्यक्तियों की कहानियां सुनाएं या देवी देवताओं की बातें करें। बात हो रही है कि जो नैतिक मूल्य है उसका विकास किया जा सकता है कैसे? यदि जो अध्यापक है स्वयं नैतिक मूल्य है उन पर क्या करे, आचरण करे दोस्तों। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। स्किनर के अनुसार बच्चों में भाषा का विकास निम्नलिखित का परिणाम है। किसका परिणाम है दोस्तों भाषा का विकास बच्चों के अंदर? व्याकरण के प्रशिक्षण का, अनुकरण तथा पुनर्बलन का, अंतर्जात योग्यताएं हैं या परिपक्वन है। तो स्किनर के अनुसार जो बच्चों के अंदर भाषा का विकास है वो अनुकरण और पुनर्बलन का परिणाम होता है। दो नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। तो एक बार सभी मित्र अपना स्कोर जरूर कमेंट कर दें, सभी स्कोर कमेंट करें कि 30 में से आपने कितने क्वेश्चन यहां पे सही किए हैं दोस्तों, और ये टेस्ट आपको कैसा लगा। और अभी तक अगर आपने जो चार टेस्ट हमने पहले लिए हैं मनोविज्ञान के मॉडल पेपर वो नहीं देखे हैं तो जो मनोविज्ञान टेस्ट के नाम से बनी हुई है प्लेलिस्ट, उसमें जाकर वो सभी टेस्ट जरूर अटेंड करें दोस्तों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।